हे गाइस तो आज हम बात करने वाले हैं ऐसी पांच कार्स के बारे में जो आपको एक करोड़ रुपए में इंडियन मार्केट में देखने को मिल जाती है। ये कार्स आपको एक करोड़ रुपए के अंदर ही देखने को मिलेंगी। हालांकि आप इन कार को लो या ना लो, लेकिन मुझे लगता है कि आपको इन कार्स की इन्फॉर्मेशन, स्पेसिफिकेशन, फीचर्स और प्राइसिंग के बारे में नॉलेज होना चाहिए, ताकि अगर आपसे फ्यूचर में कोई पूछे कि भाई ये कार कैसी है तो आप थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन सामने वाले को दे सको। तो नंबर वन पर आती है लैंड रोवर की रेंज रोवर वेलार। दोस्तों ये कार आपको दो ही मॉडल में अवेलेबल होती है। पेट्रोल में आपको एक मॉडल मिलता है आर डायनेमिक एस पेट्रोल, इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग है seventy nine lakh eighty seven thousand और ऑन रोड ये आपको नाइन्टी टू लाख रुपीज़ की देखने को मिल जाती है। और डीजल में आपको एक मॉडल देखने को मिलता है आर डायनेमिक एस डीजल, इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग है eighty lakh seventy one thousand और ऑन रोड ये आपको नाइन्टी फाइव लाख रुपीज़ की देखने को मिल जाती है। दोस्तों अगर इस कार का ओवरऑल लुक देखा जाए ना तो सेगमेंट के हिसाब से इसका जो शानदार लुक है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। मतलब आपको ना एकदम राजा महाराजा वाली फील देती है, एकदम लग्जरी फील आपको ये कार दे देती है। आप अंदर से देख लो या आप बाहर से देख लो, इसका लुक्स ना एकदम बीस्ट है, मतलब आपको मज़ा आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस कार में आपको टू लीटर का टर्बो पेट्रोल देखने को मिल जाता है, मतलब पेट्रोल इंजन मिलता है, जिसमें आपको 250 पीएस की पावर और 365 एनएम का टॉर्क देखने को मिलता है। वहीं आपको टू लीटर का डीजल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें आपको 204 पीएस की पावर मिलती है और 430 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस कार में आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिलता है, जिसमें आपको 8 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल होता है। और दोनों ही मॉडल में आपको अगर आप पेट्रोल लेते हैं या फिर डीजल, दोनों में ही आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बात करें इसके फीचर्स के, दोस्तों इसमें आपको ऑटोमेटिक डोर हैंडल देखने को मिलते हैं। और ऐसा कि नहीं आप उनको दबाओगे तो बाहर जाएंगे, ऐसे वाले नहीं, आप अपना हाथ जैसे उनके सामने लेकर जाओगे वो अपने आप बाहर आ जाएंगे। तो भाई एक करोड़ की कार है तो ऐसे फीचर्स तो आपको देखने को मिलेंगे। 360 डिग्री का इसमें आपको कैमरा देखने को मिल जाता है, एयर सस्पेंशन आपको देखने को मिलता है। आप एक बटन दबाओगे गाड़ी अपने आप हवा में आ जाएगी, मतलब हवा में ऐसे उड़ेगी नहीं, मतलब वो अपने आप थोड़ी सी ऊपर हो जाएगी और आप जैसे डाउन करोगे बटन को तो वो अपने आप नीचे हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों इंटीरियर से बात करें तो इसमें आपको तीन स्क्रीन अवेलेबल होती है। मेन स्क्रीन आपको टीएफटी में देखने को मिलती है जो आपको स्पीडोमीटर शो करती है। दूसरी स्क्रीन इसमें आपको एप्पल कारप्ले, एंड्रॉइड ऑटो भी देखने को मिलती है, जिसमें आप मैप वगैरह कनेक्ट कर सकते हो। और तीसरी स्क्रीन में आप इसके क्लाइमेट कंट्रोल को सेट कर सकते हो या फिर आप एम्बिएंट लाइटिंग को इनेबल कर सकते हो। ठीक है, और इसमें आपको छह एयरबैग्स अवेलेबल होते हैं, ABS with EBD, electronic stability, ये सारे फीचर्स आपको इस कार में देखने को मिल जाएंगे। मतलब सेफ्टी फीचर भी अच्छे देखने को मिल जाएंगे और प्राइस के हिसाब से इसमें आपको फीचर्स भी तगड़े देखने को मिल जाएंगे। तो ये तो थी रेंज रोवर वेलार। नंबर टू पर आती है ऑडी ए सिक्स। दोस्तों भले ही ये एक ऑल व्हील ड्राइव कार है, लेकिन आप इससे ऑफ रोडिंग नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक सेडान कार है तो इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस बिल्कुल भी कम देखने को मिलता है, मतलब एकदम कम ही देखने को मिलता है। तो जैसे ही आप ऑफ रोडिंग के लिए उतारोगे तो ये कार आराम से पत्थर वगैरह से टकरा जाएगी। तो मैं कहूँ तो आप इससे ऑफ रोडिंग बिल्कुल नहीं करना, सिटी राइडिंग के लिए कार बहुत ही परफेक्ट है। इस कार में आपको दो मॉडल देखने को मिलते हैं, प्रीमियम प्लस और टेक्नोलॉजी, और ये सिर्फ आपको पेट्रोल में ही अवेलेबल होती है। इसके प्रीमियम प्लस की एक्स शोरूम प्राइसिंग है fifty seven lakh eight thousand और ये आपको on road sixty six lakh forty seven thousand rupees की देखने को मिल जाती है। वहीं इसका जो टॉप मॉडल है वो है टेक्नोलॉजी, मतलब forty five T F S I technology. इसकी एक्स शोरूम प्राइस है sixty one lakh eighty one thousand और ऑन रोड ये आपको seventy one lakh eighty six thousand की अवेलेबल हो जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये आपको डीजल में अवेलेबल नहीं होगी। ऑडी ने मतलब कह सकते हैं डीजल इंजन उतारना बंद ही कर दी, सिर्फ आपको पेट्रोल में देखने को मिलती है। इसमें आपको टू लीटर का पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें आपको टू फोर्टी फाइव पी एस की पावर और थ्री सेवेंटी न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलता है। और इस कार में आपको seven speed dual clutch transmission देखने को मिलता है, तो आप कब कहीं गियर लगाओगे मतलब पता ही नहीं चलेगा। दोस्तों सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इस कार में आपको एट एयरबैग्स अवेलेबल होते हैं, ABS with EBD, front parking sensor, rear parking sensors, traction control और फोर जोन क्लाइमेट कंट्रोल आपको इस कार में देखने को मिल जाता है। इंटीरियर की बात करें तो अगेन इसमें आपको तीन स्क्रीन देखने को मिलती है। मेन ड्राइवर स्क्रीन में आपको स्पीड वगैरह देखने को मिल जाता है और वो टीएफटी में आपको अवेलेबल होता है, आप उसमें मैप वगैरह भी कनेक्ट कर सकते हो। दूसरी स्क्रीन में आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। और जो नीचे स्क्रीन आपको देखने को मिलती है दोस्तों, इसमें आपको eight way adjustable electronic seat देखने को मिलती है ड्राइवर और को ड्राइवर सीट में, तो आप अपने हिसाब से एक बटन दबाकर सीट को एडजस्ट कर सकते हो। पैनोरामिक सनरूफ भी आपको इस कार में अवेलेबल हो जाती है। तो ये तो थी ऑडी ए सिक्स। नंबर थ्री पर आती है मर्सिडीज बेंज जी एल सी। दोस्तों ये जो कार है ये रेंज रोवर वेलार को टक्कर देती है। हालांकि अगर देखा जाए तो लुक्स वाइज ये कार उस कार को टक्कर नहीं दे पाती, क्योंकि लुक्स में ये कार उस कार से काफ़ी ज़्यादा पीछे हो जाती है। लेकिन अगर इंटीरियर को देखा जाए और इसकी ड्राइविंग कैपेबिलिटीज़ को देखा जाए, परफॉर्मेंस को देखा जाए, तो ये कार आराम से रेंज रोवर वेलार को टक्कर दे देती है। यहाँ पर दोस्तों ये कार आपको पेट्रोल डीजल दोनों में ही अवेलेबल हो जाती है। पेट्रोल में इसका एक्स शोरूम प्राइसिंग है फिफ्टी एट लाख सिक्सटी थाउजेंड और ऑन रोड ये आपको sixty seven lakh sixty thousand में अवेलेबल हो जाती है। ये कार आपको डीजल में भी देखने को मिल जाती है। इसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग है sixty four lakh thirty thousand और ऑन रोड ये आपको seventy five lakh sixty six thousand में देखने को मिल जाती है। अगर आप ओवरऑल लुक्स देखोगे ना तो मतलब डिसेंट लुक आपको देखने को मिलता है, लेकिन आपको ड्राइविंग कैपेबिलिटी देखने को मिलती है इस कार में बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल जाती है। इस कार में आपको टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें आपको वन नाइन्टी सेवन पी एस की पावर और थ्री ट्वेंटी न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। वहीं इसमें आपको टू लीटर का टर्बो डीजल देखने को मिलता है, जिसमें आपको वन नाइन्टी फोर पी एस की पावर और फोर हंड्रेड न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। नाइन स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको इस कार में अवेलेबल होगा, मैनुअल ट्रांसमिशन आपको इस कार में देखने को नहीं मिलता। लेकिन एक वियर्ड सी चीज़ आपको इस कार में देखने को मिलेगी, अगर आप इसका पेट्रोल वाला वेरिएंट लेते हो ना तो इसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप डीजल लोगे ना तो उसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिल जाएगा। तो थोड़ा अलग डिस्ट्रीब्यूशन उन्होंने फीचर्स का किया है। यहाँ पर दोस्तों इसके सभी डोर्स पर आपको सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, तो आप अपने फिंगरप्रिंट सेंस करके आप गेट को खोल सकते हो। इंटीरियर वाइज देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया इंटीरियर आपको अंदर से देखने को मिलता है। पांच लोग आप आराम से इस कार में बैठ सकते हो और मतलब बढ़िया आपको कंफर्ट इस कार में देखने को मिल जाता है। तो ये तो थी Mercedes Benz G L C. Number four पर आती है Lexus N X three hundred H. दोस्तों ये जो कार है ये देखने में काफ़ी स्पोर्टी और मस्कुलर लगती है। अगर आप इसके साइड एजेस को देखोगे ना तो ये कार एकदम प्रीमियम लुकिंग लगती है। अगर आपको एकदम कम में छोटी लैम्बोर्गिनी यूरस चाहिए ना तो आप इस कार की तरफ जा सकते हो। दोस्तों ये कार में आपको तीन मॉडल देखने को मिलते हैं और ये सिर्फ आपको पेट्रोल में ही अवेलेबल होती है। बेस मॉडल की ऑन रोड प्राइसिंग है सिक्सटी सेवन लाख ट्वेल्व थाउजेंड और टॉप मॉडल एफ स्पोर्ट आपको अवेलेबल होता है जिसकी ऑन रोड प्राइस है seventy three lakh thirty six thousand. Two point five litre का पेट्रोल इंजन आपको इस कार में देखने को मिलता है जिसमें आपको वन फिफ्टी फाइव पी एस की पावर और दो सौ दस न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। और ये कार आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में अवेलेबल होती है और इसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिल जाता है। सेफ्टी फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको एट एयरबैग्स देखने को मिल जाते हैं। टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम इसमें आपको देखने को मिलता है। Front parking sensors, rear parking camera और रेयर पार्किंग सेंसर्स भी आपको इस कार में देखने को मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पर इंटीरियर से बात करें तो इसमें आपको eight way electric adjustable seats देखने को मिलती है। आपको पीछे भी इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल सीट्स देखने को मिल जाती है, लेकिन जो वेंटिलेटेड सीट्स है वो आपको सिर्फ फ्रंट में ही अवेलेबल होती है। मतलब ड्राइवर और को ड्राइवर सीट ही आपको वेंटिलेटेड में अवेलेबल होती है। तो ये तो थी Lexus N X three hundred H. Number five पर आती है जैगुआर एफ पेस। दोस्तों अगर आप देखोगे ना तो जैगुआर ने कभी एक एसयूवी नहीं बनाई थी, उनकी या तो एक्सएफ चलती थी, एक्सई और एक्सजेएल चलती थी, जो कि हमेशा आपको सेडान में ही देखने को मिलती थी। लेकिन इस बार जैगुआर ने एसयूवी को भी उतारा है, जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया लगती है। अगर आप ओवरऑल डिज़ाइन देखोगे तो काफ़ी बढ़िया देखने में लगती है। इंटीरियर वाइज देखोगे तो इंटीरियर आपको ब्लैक का देखने को मिलता है और एक तरीके से कहें तो उसमें आपको सिंप्लिसिटी देखने को मिलती है। दोस्तों इसमें आपको आर डायनेमिक एस पेट्रोल मिलता है, जिसकी प्राइसिंग है सेवेंटी लाख एक्स शोरूम और ऑन रोड ये आपको eighty lakh eighty seven thousand की अवेलेबल हो जाती है। वहीं आपको आर डायनेमिक एस डीजल देखने को मिलता है, जिसकी एक्स शोरूम प्राइसिंग है सेवेंटी लाख और ऑन रोड ये आपको eighty two lakh sixty two thousand की पड़ जाती है। दोस्तों इस कार में आपको टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें आपको टू फिफ्टी पी एस की पावर और थ्री सिक्सटी फाइव न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाता है। वहीं डीजल में भी आपको टू लीटर का टर्बो डीजल इंजन देखने को मिलता है, जिसमें आपको 204 पीएस की पावर और 430 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिल जाएगा। और दोनों ही वेरिएंट्स में आपको 8 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाएगा। और अगर आप पेट्रोल हो या फिर डीजल लो, आपको दोनों में ही ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिल जाएगा। आपको रेंज रोवर में फोर एक्स फोर देखने को मिलता है, लेकिन इसमें आपको ऑल व्हील ड्राइव सिस्टम देखने को मिलेगा। तो आप इससे ऑफ रोडिंग तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ इसको आप अच्छे तरीके से राइड कर सकते हो। बाकी दोस्तों बात करें इसके इंटीरियर से, जैसे कि मैंने आपको बताया वो सिंप्लिसिटी देखने को मिलती है। आपको जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है आपको डिजिटल में देखने को मिलता है और आपको इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम में एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो की कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको नेविगेशन भी देखने को मिल जाता है। अगर आप सीट्स को देखोगे ना, सीट कंफर्ट काफ़ी बढ़िया है और इसमें आपको eight way adjustable electric seat देखने को मिल जाती है। तो ये तो थी जैगुआर एफ पेस। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.